शुरुआत करते हैं आज की पहली खबर के साथ। मंत्री जी का ज्ञान आपको सुनाते हैं। नशा मुक्ति अभियान के मंच से मंत्री जी ने बकायदा शराब पीने के फायदे भी गिनाए और शराब को पीने के कायदे भी बताए। इतना ही नहीं, नीट नहीं पीने की सलाह भी दी। और इसके अलावा मंत्री महोदय ने खस्ताहाल सड़कों के फायदे भी गिनाए। उन्होंने कहा कि सड़कों के खराब होने से दुर्घटनाएं कम होती हैं, क्योंकि रफ्तार में कमी आती है। गड्ढे होंगे तो तेज रफ्तार से गाड़ियां नहीं चलेंगी और जब तेज रफ्तार से गाड़ी नहीं चलेगी तो हादसे नहीं होंगे और हादसों में जो लोग जान गंवाते हैं उससे भी निजात मिलेगी। क्योंकि हादसों को लेकर ही हाल ही में एक आंकड़ा आया था जिसमें छत्तीसगढ़ में रोड एक्सीडेंट के मामले सबसे ज्यादा पाए गए थे। और ऐसे में ये अब जो बयान आया है मंत्री जी का, शराब को लेकर भी और खराब सड़कों को लेकर भी, ये बड़ा चौंकाने वाला है। दरअसल नशा मुक्ति अभियान जो पुलिस की तरफ से बलरामपुर जिले में चलाया जा रहा है सरगुजा में, उस कार्यक्रम में शिरकत करने के लिए पहुंचे हुए थे कैबिनेट मंत्री premsai singh tekam, जिनके पास स्कूल शिक्षा विभाग की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी भी है। और वो जब वहां पर मंच पर नशा मुक्ति अभियान के संदर्भ में अपनी बात रखने के लिए पहुंचे तो उन्होंने क्या क्या फायदे गिनाए आपको बताते हैं। छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिले में दरअसल पुलिस का यह नशा मुक्ति अभियान था। देश भर में इसकी चर्चा हो रही है। अभियान के समापन पर जिले के प्रमुख शहर वाड्रफ नगर में पुलिस ने एक आयोजन भी किया। आयोजन में प्रदेश के स्कूल शिक्षा मंत्री premsai singh tekam को बतौर चीफ गेस्ट बुलाया गया था। नशा मुक्ति अभियान के कार्यक्रम में मुख्य अतिथि महोदय अपने उद्बोधन में शराब को किस तरह से पीना चाहिए ये बताने लग गए। कितना पानी मिलाया जाना चाहिए, कितना नहीं मिलाया जाना चाहिए। इतना ही नहीं, उन्होंने नीट यानी बिना पानी मिलाए शराब नहीं पीने की सलाह भी दी। नशा मुक्ति अभियान के तहत गए थे, लिहाजा उन्हें लोगों को यह बताना था कि किस तरह से शराब लोगों के लिए घातक होती है, परिवार टूटते हैं, स्वास्थ्य खराब होता है। लेकिन ये सब को छोड़ मंत्री महोदय शराब किस तरह से पीनी है इसके कायदे और फायदे बताने लग गए। एक बार सुनिए मंत्री महोदय की ये ज्ञान आप भी लीजिए।
हमारे मीटिंग हो रही थी, मैं भी उसमें गया था। वो जो दारू के पक्ष में बोलने रहे थे, एक दारू के विपक्ष में बोल रहे थे कि दारू की क्या क्या हानि हो सकती है, क्या क्या उसमें नुकसान हो सकता है। एक पक्ष बोल रहा था कि दारू के क्या क्या फायदे हो सकते हैं। दारू के सबको एक कर देता है भाई। हम लोग भी कभी कभी उसका उपयोग करते हैं, चुनाव में कभी उपयोग करते हैं, बाकी जगह उसका उपयोग करते हैं। तो एक एक कराता है। तो दारू के विषय में एक कहा गया कि दारू मतलब डी, दारू में अगर मिलाएंगे पानी तो डाइल्यूशन होना चाहिए। कितना डाइल्यूशन हो, जितना डाइल्यूशन उसमें हो सकता है डाइल्यूशन। उसके बाद उसका ड्यूरेशन होना चाहिए। ये नहीं कि एक ही मार में खट खट मार दिए, पूरा खत्म हो गया दारू। दारू की क्या क्या हानि हो सकती है, क्या क्या उसमें नुकसान हो सकता है।
इसका ज्ञान उन्होंने मंच से यहां पर दिया। हालांकि ये पूरी बात जो है इसके संदर्भ में वो कह रहे थे वो बातें हैं, लेकिन कुल मिलाकर नशा मुक्ति अभियान के संदर्भ में वो बात करने गए थे और यहां पर शराब के फायदे गिनाते नजर आए। बहरहाल ये चीजें जब निकल के सामने आई तो इसके बाद अब प्रतिक्रियाएं भी हो रही हैं। इन सब के बीच यही नहीं रुके, खराब सड़कों को लेकर भी जब उनसे सवाल किया गया तो खराब सड़कों को लेकर भी अपना ज्ञान उन्होंने दिया।
मंत्री महोदय मंच से शराब पर ज्ञान देकर जब रवानगी के लिए निकले तो मीडिया से बातचीत करने लगे। पत्रकारों ने जर्जर सड़कों को लेकर सवाल दागा। इस पर मंत्री premsai singh tekam ने जो जवाब दिया कि सड़कें खराब हैं और जर्जर हैं, इसलिए तो सड़क दुर्घटनाओं में कमी आई है। सुनिए खराब सड़कों को लेकर क्या कहा मंत्री महोदय ने।
खराब जहाँ खराब सड़कें होती हैं, हमें फ़ोन आता है कि भाई इसको ठीक करवाइए, लेकिन वहाँ पर एक्सीडेंट कम होते हैं, वहाँ पे लोगों की मौतें कम होती है। और जहाँ अच्छी रास्ते बन जाती है, प्रतापपुर से आप देखे हो कि किरतक जो रास्ता है अच्छा बना हुआ है, लेकिन वहाँ स्पीड इतनी इतना कि वहाँ रोज़ एक ना कोई कोई ना कोई वहाँ पे एक्सीडेंट होता है।
तो शिक्षा मंत्री हैं और अपने इस तर्क के पीछे एक नई नई बनी सड़क में होने वाले हादसों का उदाहरण भी उन्होंने दिया। और अब जहां मंत्री महोदय की सोच ऐसी है तो फिर सड़कों की खस्ता हालत पर शिकवा शिकायत करें तो किससे करें, क्योंकि सब बेमानी है। क्योंकि मंत्री जी तो कह रहे हैं कि सड़कें अगर खराब होती हैं तो सड़क हादसे नहीं होते हैं, क्योंकि गाड़ियां धीरे चलती हैं। जब धीरे चलती हैं तो हादसे नहीं होते और हादसे अगर होते भी हैं तो लोगों की जान नहीं जाती है। लिहाजा मंत्री महोदय की नजरिए से अगर देखें तो अगर सड़कों में गड्ढे हैं तो अच्छा है, सड़कें अगर खराब है तो अच्छा है, सड़कें चमचमाती हुई हैं और जिस पर तेज गति से गाड़ी चलाई जा सकती है, कम दूरी जो दूरी है उसको कम समय में पूरा किया जा सकता है, तो ऐसे में हादसों की संख्या भी ज्यादा होती है। तो कुल मिलाकर मंत्री जी का अब ये बयान है, इसको लेकर अब प्रतिक्रियाएं भी कई तरह से निकल के सामने आ रही हैं।